नमस्कार, मैं प्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। Drug controller general of India की सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने बुधवार को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ़ India और भारत बायोटेक की कोरोना वैक्सीन, कोवैक्सीन और कोविशील्ड को केवल वयस्कों के इस्तेमाल के लिए सशर्त बाज़ार में उतारने को लेकर सहमति दे दी है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें एक शख्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत सरकार से मदद माँगता नज़र आ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक वीडियो पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर का है। वीडियो में नज़र आने वाले शख्स की पहचान मलिक वसीम के रूप में हुई है। वीडियो में शख्स कहता सुना जा रहा है कि यहाँ मौजूदा संपत्तियाँ भारत और सिखों से ताल्लुक रखती हैं। साथ ही वो कहता है कि पुलिस प्रताड़ित कर रही है और उसके घर से बच्चे सहित पूरे परिवार को बाहर निकालकर उसे जबरन सील कर दिया गया है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के महामारी विज्ञान विभाग के प्रमुख समीरन पांडा ने बुधवार को कहा है कि 11 मार्च तक कोरोना का प्रभाव बेहद कमज़ोर हो जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर कोई नया वेरिएंट सामने नहीं आता है तो 11 मार्च तक कोरोना कमज़ोर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आज़ाद ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और सीएम आदित्यनाथ के खिलाफ गोरखपुर सदर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। यूज़र को नौ से ज़्यादा सिम का रिवेरिफिकेशन कराने के लिए कहा गया था और उसके लिए 45 दिनों का समय भी दिया गया था। इस आदेश की समय सीमा 45 दिन की थी और अब आज वो समय सीमा यानी कि 20 जनवरी 2022 से समाप्त हो रही है। ऐसे में बगैर सिम वेरिफिकेशन नौ से ज़्यादा सिम चलाने वाले लोगों की आउटगोइंग कॉल बंद हो जाएगी। दूरसंचार विभाग ने टेलीकॉम ऑपरेटर्स के आदेश दिया था कि बिना वेरिफिकेशन के नौ से ज़्यादा सिम चलाने वाले यूज़र के सिम कार्ड को तीस दिनों की आउटगोइंग कॉल और पैंतालीस दिनों में इनकमिंग कॉल को बंद किया जाए। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के तीन लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ बत्तीस नए केस सामने आए हैं। कल के मुकाबले नए मामले 12 प्रतिशत अधिक है। वहीं दैनिक संक्रमण दर भी पंद्रह दशमलव एक तीन प्रतिशत से ऊपर उठकर सोलह दशमलव चार एक प्रतिशत हो गया है। इस बीच पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना से चार सौ इक्यानवे लोगों की जान भी गई है। ऐसे में देश में कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर चार लाख सतासी हज़ार छह सौ तिरानवे हो गई है। यूपी, दिल्ली, मध्य प्रदेश, पंजाब सहित तमाम राज्यों में कोरोना मामले तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर सरकार ने अभी फ़िलहाल स्कूल खोलने का फैसला नहीं किया है। वहीं महाराष्ट्र में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच बड़ी खबर आई है कि 24 जनवरी स्कूल खोल दिए जाएँगे। महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ ने बताया है कि सोमवार 24 जनवरी 2022 से कक्षा एक से बारहवीं के लिए स्कूल खोल दिया जाएगा। एशियाई बाजारों में मिले जुले रुख, विदेशी पूंजी की निरंतर निकासी और Infosys S H C L tech तथा रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसे बड़े शेयरों के नुकसान में जाने के साथ गुरुवार को शुरुआती कारोबार में बीएसई सेंसेक्स में 160 अंक से अधिक की गिरावट आई है। शुरुआती कारोबार में 30 शेयरों वाला सूचकांक एक अंक या शून्य दशमलव दो सात प्रतिशत की गिरावट के साथ उनसठ हज़ार नौ सौ चौंतीस दशमलव तीन पाँच तक पहुँच गया है। इसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी बावन दशमलव चार पाँच अंक या शून्य दशमलव दो नौ प्रतिशत की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार आठ सौ पचासी दशमलव नौ पाँच पर कारोबार कर रहा था। बिहार सरकार का ड्रीम प्रोजेक्ट लोकनायक गंगा एक्सप्रेसवे का काम तेज़ी से चल रहा है। राज्य सरकार ने दावा किया है कि मार्च महीने तक फ़र्स्ट फ़ेज़ का काम पूरा कर लिया जाएगा, जिसको लेकर पथ निर्माण विभाग ने भी अपनी पूरी ताकत लगा दी है।
ठंड के कारण पटना समेत राज्य के 10 जिलों में पारा सामान्य से काफी नीचे होने का अनुमान है। दोपहर के समय कई जिलों में धूप निकल सकती है, लेकिन इससे राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। पिछले 24 घंटे के दौरान बिहार राज्य का मौसम शुष्क है। पछुआ हवा से पटना सहित पूरे प्रदेश के अधिकतर जिलों में कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई रही। पिछले 24 घंटे में पटना, गया, छपरा, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, पूर्वी चंपारण में कोल्ड डे की स्थिति रही। प्रदेश में लगभग तेरह जिलों में न्यूनतम तापमान दस डिग्री से नीचे आ गया। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले सपा अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव एक के बाद एक बड़े ऐलान कर रहे हैं। अखिलेश यादव ने गुरुवार को भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी घोषणा की। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी तो पुरानी पेंशन व्यवस्था को बहाल कर दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने नीट परीक्षा में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण को सही बताया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पीजी और यूजी ऑल इंडिया कोटा में 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण संवैधानिक रूप से मान्य होंगे। साथ ही कहा है कि केंद्र को आरक्षण देने से पहले इस अदालत की अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं है। नीट में ओबीसी आरक्षण देने का केंद्र फैसला सही है। भारत ने गुरुवार को बालासोर में ओडिशा के तट से दूर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के एक नए वेरिएंट का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल को नई टेक्नोलॉजी से लैस किया गया था, जो परीक्षण के बाद सफलतापूर्वक सिद्ध हो गई। 5G की वजह से हाल ही में एयर इंडिया ने यूएस जाने वाली कई फ्लाइट्स को रद्द किया था। रिपोर्ट के अनुसार अमेरिकी एयरपोर्ट्स पर 5G network roll out किया जा रहा है, जिसकी वजह से विमानों को खतरा हो सकता है। 5G के इस खतरे ने एयरलाइन कंपनियों के साथ ही विमान यात्रियों की भी चिंता बढ़ा दी है। कंपनी के शेयर गुरुवार को एनएसई पर 16 प्रतिशत तक गिरकर इक्कीस दशमलव पांच पांच रुपए पर आ गए हैं। इससे पहले कंपनी के गवर्नेंस इशू को लेकर तीन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने बोर्ड से इस्तीफा दे दिया है। बुधवार 19 जनवरी को पीटीसी इंडिया फाइनेंशियल ने जानकारी दी थी कि कमलेश विकमसे, थॉमस मैथ्यू और संतोष नायर ने तत्काल प्रभाव से इस्तीफा दे दिया। दोपहर बारह बज के बाईस मिनट पर पीटीसी इंडिया फाइनेंशियल के शेयर सोलह दशमलव नौ छह प्रतिशत गिरकर इक्कीस दशमलव तीन पांच रुपए पर आ गए हैं। चीनी सेना द्वारा अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी सियांग जिले के एक सत्रह वर्षीय लड़के का अपहरण करने की खबरों के बाद कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। गांधी ने कहा कि गणतंत्र दिवस से कुछ दिन पहले भारत के एक भाग्य विधाता का चीन ने अपहरण किया है। वो हम मीराम तौरान के परिवार के साथ हैं और उम्मीद नहीं छोड़ेंगे, हार नहीं मानेंगे। युवाओं के लिए भारतीय नौसेना में भर्ती होने का बड़ा मौका है। भारतीय नौसेना ने चार वर्षीय BTech degree course candidate entry scheme का नोटिफिकेशन जारी किया है। एग्जीक्यूटिव और टेक्निकल ब्रांच में तीस पद रिक्त हैं और एजुकेशन में पांच पद रिक्त हैं। कैंडिडेट्स की भर्ती का आधार जेईई मेंस एग्जाम का स्कोर होगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन एक फरवरी 2022 को अपने चौथे केंद्रीय बजट पेश करने की पूरी तैयारी में है। बजट 2022 से सभी लोगों को बड़ी उम्मीद है। इसमें कृषि, स्वास्थ्य और रियल एस्टेट जैसे उद्योग, उद्यमी और वेतनभोगी सभी लोग शामिल हैं, जो उम्मीदों के मुताबिक बजट की पेश किए जाने की ले, को लेकर के काफी आश्वस्त दिखाई दे रहे हैं। अल्लू अर्जुन पुष्पा के बाद एक और फिल्म रिलीज करेंगे। इसी तरह के माहौल में उदय फिल्म जब रचनाकार अल्लू अर्जुन और उनके रचनाकारों को छोड़ देते हैं तो इसे एक महान अवसर के रूप में देखा जाता है। अल्लू अर्जुन एक तेलुगु स्टार हैं। उनकी फिल्म आला वैकुंठ पुरमुल्लू केवल तेलुगु में बनी थी, लेकिन अब इसे बड़े पैमाने पर रिलीज करने की योजना है। इसे हिंदी में डब किया जाएगा और इस महीने गणतंत्र दिवस सप्ताहांत 26 जनवरी को सिनेमा घरों में रिलीज होगी।
देश का किसान कैसे सुखी, आर्थिक रूप से मजबूत हो, इसके लिए सरकार कुछ न कुछ नया लेकर आती रहती है। अब देश की मोदी सरकार ने किसानों को फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के योजना के तहत 15 लाख का मोटा फंड देने की प्लानिंग की है। लंदन की कॉन्टेस्ट कॉम्फर ने जब लंदन में ड्राइविंग टेस्ट दिया तो वो उसमें फेल हो गई। इसके बाद उसने ब्रिटेन के सबसे आसान ड्राइविंग लाइसेंस की तलाश करना शुरू कर दिया। उसे जानकारी मिली कि स्कॉटलैंड के पश्चिमी तट से कुछ दूर ऑयल ऑफ मूल में आसानी से ड्राइविंग लाइसेंस बनता है। इसके बाद महिला ने वहां जाने का फैसला लिया और खुद ड्राइविंग करके करीब पांच सौ मील का सफर किया। लंदन में छह बार ड्राइविंग लाइसेंस टेस्ट में फेल होने के बाद कॉन्टेस्ट दस घंटे का सफर करके आइल ऑफ मूल पहुंची, लेकिन वहां भी महिला की किस्मत ने साथ नहीं दिया और वो ड्राइविंग लाइसेंस के टेस्ट में फेल हो गई। दुनिया के कई देशों में कोरोना वायरस और उसके वेरिएंट ओमिक्रॉन ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी है। इसी बीच ब्रिटेन में कई पाबंदियों को हटाने का ऐलान किया गया है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने बुधवार को मास्क की अनिवार्यता को खत्म करने की घोषणा की है। इसके अलावा ब्रिटेन में वर्क फ्रॉम होम खत्म कर दिया गया है। ब्रिटिश पीएम ने कहा, हमारे वैज्ञानिकों का मानना है कि देश में ओमिक्रॉन अपने पीक पर पहुंच चुका है और अब इसकी रफ्तार थमती दिख नहीं रही है, इसलिए अब से सरकार लोगों को घर से काम करने के लिए नहीं कह रही है। भारतीय जनता पार्टी ने गोवा विधानसभा चुनाव के लिए अपने चौंतीस उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। प्रदेश की कुल चालीस सीटों में अब छह उम्मीदवारों पर ही फैसला होना बाकी है। सबसे अहम बात है कि पार्टी में पणजी सीट से अंतासियो मोनसेराते को भी टिकट दिया है। इस सीट से पहले सीएम मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल पर्रिकर दावेदारी ठोक रहे थे और पार्टी को नसीहत भी दे चुके थे कि यदि भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया गया तो वो चुप नहीं बैठेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय पात्रता और प्रवेश परीक्षा पीजी आरक्षण मामले में गुरुवार को कहा है कि परीक्षाएं आर्थिक सामाजिक लाभ को नहीं दर्शाती है, जो कि कुछ वर्गों को मिला है, इसलिए योग्यता को सामाजिक रूप से प्रासंगिक बनाया जाना चाहिए। न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने मेडिकल सिलेबस में पीजी कक्षाओं में दाखिले से संबंधित राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा दो हजार इक्कीस बाईस नीट पीजी मामले की काउंसलिंग और नामांकन की प्रक्रिया आगे बढ़ाने की अनुमति देने के संबंध में विस्तृत आदेश पारित करते हुए कहा कि आरक्षण योग्यता के विपरीत नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि आने वाले 25 साल कड़ी मेहनत, त्याग और तपस्या की पराकाष्ठा होंगे। उन्होंने कहा कि हमारे समाज ने सैकड़ों वर्षों की गुलामी में जो खोया है उसे वापस पाने के लिए ये 25 साल की अवधि अहम है। पीएम मोदी गुरुवार को राजस्थान के माउंट आबू स्थित ब्रह्म कुमारी ब्रह्म कुमारी संस्थान द्वारा आयोजित आजादी के अमृत महोत्सव से स्वर्ण भारत की तरफ कार्यक्रम के राष्ट्रीय उद्घाटन समारोह को ऑनलाइन संबोधित कर रहे थे। उत्तर प्रदेश, पंजाब समेत पांच राज्यों के चुनाव में भले ही प्रत्याशी डिजिटल कैंपेन का प्रयास कर रहे हो, लेकिन इतना ही काफी नहीं है। यदि आप किसी नेता का भाषण या कैंपेन सोशल मीडिया पर देखते हैं तो वो अगले ही दिन आपके दरवाजे पर भी आकर धमक सकता है। इसे नेताओं की डिजिटल और फिजिकल को मिक्स करने वाली डिजिटल स्ट्रैटेजी कहा जा रहा है। कोरोना काल में नेताओं के लिए सोशल मीडिया ही प्रचार का सबसे बड़ा माध्यम बनकर उभरा है, लेकिन अभी उम्मीदवार फिजिकल कैंपेनिंग के लिए बेहतर फिजिकल कैंपेनिंग को अपने लिए बेहतर मान रहे हैं। महाराष्ट्र, कर्नाटक और दिल्ली जैसे राज्यों में सर्वाधिक मामले सामने आ रहे हैं। हाल ही में कुछ विशेषज्ञों ने दावा किया था कि देश के कुछ राज्यों ने कोरोना की पीक पार कर लिया है। वहीं Indian Council of Medical Research ICMR के अतिरिक्त महानिदेशक डॉक्टर समीरन पांडा ने कहा कि यह कहना अभी जल्दबाजी होगी।
भारत में पहली बार अदालत में फेशियल रिकॉग्निशन तकनीक को चुनौती दी गई है। तेलंगाना के इस मुकदमे का नतीजा ऐतिहासिक होगा, जिसका असर हर आदमी पर पड़ेगा। लॉकडाउन के दौरान हैदराबाद में पुलिस ने एस क्यू मसूद को सड़क पर ही रोक लिया था। पुलिस ने अपने पुलिस ने उन्हें अपना मास्क हटाने को कहा और फिर उनकी एक फोटो खींच ली गई। मसूद को इसकी कोई वजह नहीं बताई गई। लता मंगेशकर अभी भी आईसीयू में ही भर्ती है। उनका इलाज कर रहे डॉक्टर प्रतीत समदानी ने लता मंगेशकर के स्वास्थ्य को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। डॉक्टर प्रतीत समदानी ने कहा है कि लता मंगेशकर अभी भी आईसीयू में है, वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए इसके लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। उनके जल्द स्वस्थ होने की प्रार्थना करें। डॉक्टर ने इससे पहले कहा था कि गायिका लता मंगेशकर को केयर की जरूरत है, इसलिए उन्हें आईसीयू में डॉक्टरों की निगरानी में कुछ और दिनों के लिए रखा जाएगा। उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। केंद्रीय नेतृत्व ने पहली सूची में उनसठ सीटों पर प्रत्याशी घोषित किए हैं, जिनमें पांच महिला शामिल है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी खटीमा से चुनाव लड़ेंगे, उनके नाम पर मुहर लगाई गई है। बता दें कि बुधवार को दिल्ली में हुई पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में प्रदेश भाजपा की तरफ से भेजे गए दावेदारों के पैनल पर चर्चा की गई, जिसमें ज्यादातर सीटों पर सहमति बनी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रभुदेवा, श्री रामकृष्णा, मोंडल कुमार शर्मा, दीपेश अग्रवाल, पूजा कुमारी, सांभवी सिंह, दिलबाग आलम, शंकर मुखिया, कुमारी स्नेहा, प्रभा सिंह, दीपक कुमार, प्रमोद जोशी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत में कोविड नाइन्टीन के बढ़ रहे मामलों को देखते हुए देश भर में पाबंदियां लगा देनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।